हेलो बच्चों, आज का हमारा सेशन है दसवीं का भौतिक विज्ञान, या लेक्चर नंबर फर्स्ट है। आंकिक प्रश्नों को हम इस लेक्चर में सॉल्व करेंगे। चैप्टर का नाम है विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव। तो न्यूमेरिकल को सॉल्व करने से पहले मेरा उद्देश्य बनता है कि सभी फार्मूलों को आपको एक बार रिवाइज करा दूं पूरे चैप्टर का। तो इसमें बस उतना ही फार्मूले हैं जितना आज हम इस क्वेश्चन में उपयोग करेंगे। जैसे पहला क्या है, धारावाही चालक द्वारा उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र, जिसे biot-सावर्ट का नियम कहते हैं। इसमें जो चुंबकीय क्षेत्र बी का फार्मूला होता है क्या होता है, म्यू नॉट, इसे म्यू नॉट कहते हैं, mu naught upon four pi I del L sine theta upon small r square. चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक होता है न्यूटन पर एम्पियर मीटर। अब देखिए जहां मैंने यहाँ पे सभी लिख दिया है कि बी क्या है, म्यू क्या है, तो यहाँ पे बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता है, म्यू नॉट क्या है, निर्वात की चुंबकशीलता, आई क्या है, विद्युत धारा, डेल एल क्या है, चालक की लंबाई, और स्मॉल are क्या है, दूरी, और स्मॉल are व चालक खंड के बीच जो कोण बनता है उसे हम साइन थीटा कहते हैं। और यहाँ पे जो म्यू नॉट का वैल्यू होता है वो होता है फोर पाई इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, और जो निर्वात की चुंबकशीलता होता है इसका मात्रक है न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर। अब यहाँ पे जो आपका न्यू क्या फोर पाई और साथ में जो म्यू नॉट दिए हैं, इन दोनों का जो रेशियो है, इसका जो वैल्यू यहाँ पे है टेन की power minus seven newton पर एम्पियर स्क्वायर। अब यहाँ पे म्यू नॉट आप जान चुके हैं कि निर्वात की चुंबकशीलता है और फोर पाई मान लो कांस्टेंट है, तो यहाँ पे mu naught upon four pi total ये कांस्टेंट कैपिटल के से व्यक्त किया जाता है, जिसका वैल्यू है टेन की power minus seven newton पर एम्पियर स्क्वायर इसका मात्रक होता है। तो आशा करता हूँ ये पहला फार्मूला आपको अच्छे से याद हो गया होगा कि B equal to mu naught upon four pi I del L sine theta upon r square, मात्रक है चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का न्यूटन पर एम्पियर मीटर, जिसे हम biot-सावर्ट का नियम भी कहते हैं। चलिए आज के दूसरे फार्मूले को हम देखते हैं क्या है। ये हमारा दूसरा फार्मूला है, अनंत लंबाई के सीधे धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र। अनंत लंबाई के एक सीधे धारावाही चालक के कारण उत्पन्न चुंबकीय क्षेत्र का हमें फार्मूला याद करना है। तो फार्मूला क्या है देखिए, यहाँ पे बी इक्वल टू है mu naught I upon two pi r. अब देखिए mu naught upon two pi का वैल्यू क्या है, टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन इंटू में आई अपॉन are. चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक वही रहेगा न्यूटन पर एम्पियर मीटर। ए एम पी क्या है, एम्पियर है, एम क्या है, मीटर। देखिए यहाँ पे mu naught upon four pi का वैल्यू है टेन की पावर माइनस सेवन। यदि आप फोर पाई को टू इंटू टू पाई तो लिख सकते हैं, mu naught upon two into two pi is equal to ten की पावर माइनस सेवन। यदि आप एक टू को इसके पास भेज दिए जाए तो mu naught upon two pi बचेगा और यहाँ पे हो जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन, मात्रक तो वही रहेगा न्यूटन पर एम्पियर स्क्वायर। और यहाँ देखिए म्यू नॉट का वैल्यू क्या है, फोर पाई इंटू टेन की power minus seven newton पर एम्पियर स्क्वायर।
तो आज के सेशन में बस इन्हीं दो फार्मूलों को हम देखेंगे और चलिए आज के क्वेश्चन को हम स्टार्ट करते हैं कि हमारा क्वेश्चन क्या है। चलिए सबसे पहले क्वेश्चन को पढ़ते हैं। एक अनंत लंबाई के सीधे तार में कितनी धारा फ्लो की जाए कि तार से 50 सेंटीमीटर दूरी पर 0.5 point five into ten की power minus four newton per ampere metre का चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाए। तो सबसे पहले यहाँ पे आप लिखेंगे, क्वेश्चन को पढ़ेंगे, उसके बाद नोट करेंगे क्वेश्चन में क्या-क्या दिया गया है। तो चुंबकीय क्षेत्र सबसे पहले दिया है, न्यूटन पर एम्पियर मीटर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है। तो यहाँ पे लिखेंगे चुंबकीय क्षेत्र कैपिटल बी बराबर, चुंबकीय क्षेत्र कैपिटल बी बराबर, इसका वैल्यू क्या है, 0.5 point five into ten की power minus four newton per ampere metre, newton per ampere metre. और आपको क्या दिए गए हैं, दूरी आपको दिया गया है, दूरी को स्मॉल are से व्यक्त करते हैं, मैंने इसके पहले बता दिया है। दूरी small R is equal to क्या है, 50 सेंटीमीटर है। अब सेंटीमीटर से काम चलेगा नहीं, जिसको आप मीटर में चेंज करिए तो 50 इंटू टेन की पावर माइनस टू मीटर, या इसी को आप लिख सकते हैं R is equal to zero point five और मात्रक क्या हो जाएगा, मीटर। इसको आप 15 इंटू टेन की पावर माइनस टू को आप 0.5 मीटर भी लिख सकते हैं, क्योंकि देखिए टेन की पावर माइनस टू है तो हम पॉइंट को दो अंक इस तरफ लाएंगे, ए वन टू, तो टेन की पावर प्लस टू, टेन की पावर माइनस टू से कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव और मात्रक है मीटर। हम जानते हैं, यहाँ पे लिखेंगे हम जानते हैं, we know that, हम क्या जानते हैं कि चुंबकीय क्षेत्र बी का जो फार्मूला है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता जो बी का फार्मूला होता है क्या है, mu naught upon two pi I upon R, mu naught upon two pi I upon R, क्योंकि एक अनंत लंबाई के लिए कह रहा है। देखिए अनंत लंबाई के सीधे तार में, मैंने फार्मूला आपको बताया अनंत लंबाई के लिए चुंबकीय क्षेत्र की जो तीव्रता का फार्मूला है B equal to mu naught upon two pi I upon R. अब देखिए mu naught upon two pi का हम यहाँ पे क्या रखेंगे, वैल्यू रखेंगे, तो क्या होता है टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन और ये आई अपान स्मॉल are है। आई क्या है, विद्युत धारा है, आर क्या है, दूरी है, बी क्या है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। आपको निकालना क्या है बताइए कि कितनी धारा फ्लो की जाए, अर्थात आपको कैपिटल I बताना है। तो यहाँ पे लिखेंगे अतः तार में, अतः तार में प्रवाहित धारा I is equal to, अब देखिए यदि B is equal to two into ten की power minus seven I upon R है, तो यदि आप यहां से I का फार्मूला लग निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, I को आप इसी रहने दीजिए यहीं पे, तो R इसके मल्टीप्लीकेशन में चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा B इंटू आर। अब इधर मल्टीप्लीकेशन इधर आकर के डिवाइड में हो जाएगा टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन। आइए इसी को सॉल्व कर ले रहे हैं तो हमारा विद्युत धारा निकल जाएगा। अब बी का वैल्यू क्या रखेंगे आप, zero point five into ten की पावर माइनस फोर इंटू में स्मॉल आर, स्मॉल आर मतलब जीरो पॉइंट फाइव, टोटल के अपॉन में क्या रखेंगे टू इंटू टेन की पावर माइनस सेवन हो जाएगा। अब देखिए इसको हम सॉल्व करेंगे तो देखिए जीरो पॉइंट फाइव है, यहाँ भी जीरो पॉइंट फाइव है, इसको आप एक तरफ रख लीजिए zero point five into zero point five into ten की पावर माइनस फोर है। अब ये टेन की पावर माइनस सेवन हर में है, ऊपर में जाएगा तो टेन की पावर पॉजिटिव का सेवन हो जाएगा, अपान में यहाँ पे टू बचेगा। अब देखिए पॉइंट हटा, पॉइंट के बगल एक अंक है तो एक जीरो बढ़ गया। यहाँ इस पॉइंट को यदि हम हटा दें तो इसके बगल भी वन अंक है तो यहाँ भी एक जीरो बढ़ जाएगा। अब देखिए I equal to five five जा ट्वेंटी फाइव इंटू टेन की पावर क्या आ गया, देखिए ये माइनस फोर है, प्लस फोर के साथ ऐड होगा तो पॉजिटिव का थ्री आएगा, अपान में इसी को आप लिख सकते हैं टू इंटू टेन की पावर टू, टू हंड्रेड को आप टू इंटू टेन की पावर टू लिख सकते हैं। अब देखिए ट्वेंटी फाइव डिवाइड बाई टू, तो टू वन जा टू, टू टू जा फोर, वन पॉइंट फाइव, तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव आ जाएगा, इंटू में टेन की पावर थ्री है, अपान में टेन की पावर टू, तो यहाँ पे आ जाएगा टेन, टेन की पावर वन आ जाएगा। अब इसी के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव एम्पियर, क्योंकि यह विद्युत धारा है, विद्युत धारा का मात्रक क्या होता है एम्पियर, तो 125 एम्पियर आ जाएगा। तो यहाँ पे लिख देंगे अतः तार में 125 एम्पियर की धारा फ्लो करनी पड़ेगी। तो बच्चों इस लेक्चर को यहीं पे समाप्त करेंगे। आने वाले नेक्स्ट वीडियो में हम सबसे पहले फार्मूला देखेंगे कि हम किस क्वेश्चन में कौन सा फार्मूला अप्लाई करेंगे, उसके बाद न्यूमेरिकल को स्टार्ट करेंगे। Thanks for watching this video, have a great day.